दोस्तों फानेले यहाँ पर आप लोगों के सामने है मोटरोला का मोटो जी टॉन्टी फॉर हलाकि कहीं न कहीं आपको जी फॉर्टी टू को याद दिलाएगी यह स्मार्टफॉन फॉर्टू और टू-फॉर में काफी कुछ डिफ्रेंस है लेकिन कहा जा रहा है कि 42 का ही री ब्रैंड वर्जन यह है लेकिन चली जान लेते हैं इसमें फीचर्स और इसबैंस के बारे में क्या कुछ इसमें मैज कर रहा है तो मोटो जी टॉन्टी फॉर में आपको FSD मददा Full HD Plus Display स्क्रीन मिल रही है 90 Hz का Refresh Rate है जो कि मुबाइल में Company Entry Level का MediaTek Helio G85 चिपसेट है यहाँ Detail के Geek Bench पर जो सामने आ रही है जैसे बताया कि Storage के मामले में 8 GB RAM है 128 GB का Intellion Storage है Base Model के साथ लाँच हो रहा है Camera की फिजर्स की बात करें तो इसमें आपको डिवाइस में Dual Rear Camera का Setup है और बैटरी के मामले में बात करें तो 5000 में इसकी बैटरी के साथ Charging का Support है जो की Fast Charging का Support इसमें बात हो रही है Others की Features की बात करें इसमें Dual SIM 5G और Wi-Fi Bluetooth Fingerprint Sensor Features के लेस हैं Operating System की बात करें तो इसमें Smartphone में Company Android 14 OS दे रही है जहां पे काफी कुछ दिल्चस्प देखने को मिल रही है अब यहां पे अगर मैं चीज बताऊं कि G24 में Geek Bench पे 6 Benchmark Test के Single Score में 407 मिले हैं और Multi Score की बात करें तो 1399 के हैं Listing से 2 प्लस 6 Core Configuration के साथ Acta Core Processor मिलने की बात आई है Chipset 2.00 GHz और 1.80 clock Speed वाला हो सकता है इसमें G50 Mali G52 GPO वाला बताया जा रहा है इसमें मैंने पहले बता दिया था कि इसमें Storage के मामले में 7.61 GB यानि 8 GB तक RAM इसमें बाते हो रही है तो फिलाल दोस्तों यह सारी चीज़े यहीं तक कि थी वीडियो के पसंद आजा पी जब लाइक करना शेर करना मिलतों मैंसे नहीं में तब तक क्लिए टेक केर